हेलो डिये स्टुडेंट्स आज हम चैप्टर एट जो है आपका यूनिक वर्ल ओफ लिविंग ओर्गिने उसकी बुक एक्सेसाइज करेंगे फर्स्ट है हमारा राइट डाउन दा स्पेशल क्वालिटी जो फॉलोईंग अनिमल बर्ड इंसेक्ट इन टेबल गीवन आपको ए डेयरते हैं वह आपको बताना है इसे प्षरण फर्सट बाड़ है डिवोज करती है निकि फ्लाई उड़ती है क्या करती है जो किसी भी इंसक्ट पगड़ती है फाइर प्लाई जो होता है निगलती है और स्वीम तेर्टि है नेक्स्ट है हमारा पीकोग जो है वह वह भी इसमें आपकी बुक में आपको कुछ पिक्टर्स जी हुई है पिक्टर्स में एक रैबिट की पिक्टर है आपकी एलिफेंट की है पैरट है और फीस है ठीक है अब आपको उसमें उनकी क्या बतानी है कुछ यूनिक करेक्टरिस्टिक फीचर बतानी है वह पीच वन ओफ दैम इन यूवर नॉट्बुक में आपको से राइट करना है अब आपको पिक्टर है वह रैबिट की है रैबिट की है रैबिटार स्मॉल फरी मैमल्स रैबिट जो है एक चोटा जानवर है लोंग येर्स लंबे कानो वाला शोट एंड स्ट्रोंग लैक्स चोटी और मजबूत टांग वाला जो तेज दोड़ता है ऐलिफेंट इज लार्ज इसकी है इँछकी है इट लाजय उसकी जो यहां पर को मनष लगाके आपको क्या करना है इटस बीक ठीक है यह आई-ए आस की जागह- brush चोटेंगार यहां ते interprete मारम फिस हैं फीko 2 ओमजली गरफिर सकन Tuesday Kyus घुम एव और अपने पंज होती है इसकी जो पंक से होते हैं उसमें निकले हुए उनसे वो एक अस्तान दूसरे अस्तान पर जाती है अब नेक्स्ट है एक हाई साउंड इनकी बोते जावाज निकलता है उड़ते समें दफ साउंड कम बैक हीटिंग सम्थिंग इन फ्रंट और यह साउंड जो होता है यह वापस कहीं से टकरा कर मतलब किसी चीज से वापस आता है मतलब इस गुंज को सुनकर बैट कैन इसली फ्लाइ एट नाइट टाइम और रात को जो है चमगीदर आसानी से उड़ सकता है अब एक्जैमिनेशन टाइप कोश्चन है प्रिपेर ए लिस्ट वर्क्स परफॉर्फॉर्फॉर्फॉर्फॉर्फॉर्फॉर्फॉर्फॉर् एंड्स की दवारा जो वर्क किया जाता है वो और एंड्स नेम ओन्दा बेसिज ओफॉर्फॉर्फॉर्फॉर्फॉर्फॉर्फॉर्फॉर्फॉर्फॉर्फॉर्फॉर्फॉर्फॉर्फॉर्फॉर्फॉर्फॉर्फॉर्फॉर्फॉर्फॉर्फॉर्फॉर्फॉर्फ which of these can be identify you smell ईसमें बताना है कि आप किस चीज को प्रजान की अब करते हैं सूगने की दवारा करते हैं डिखो संधाव माशन पॉस्झ को सू आप से पaalते हैं स्जाबर कि ख hetyer के साइब अझार टिन होता है किस्वा से वह अलग काम करता है आदमी के आदमी से लग हाउस फ्लाई जो घ्रेलू मक्ही होती है मॉस्कीटो या फिर बोथ एंड भी नन ओफ दी मैं चैप्टर में बढ़ा था हाउस फ्लाई और मॉस्कीटो जो होते हैं उनकी जो आख जोती है वो अलग तरीके से काम करती है आदमी की अपेक्षा तो इसम आपकी जो परस्तिसिक चंत्र को संतुलित बनाई रखने के लिए और वी शूड प्रोवाइड फूर्टो अदर लीविंग और दूसरे जीवित जो मलब सुक्सम जीव जो है उनको भोजन प्रोवाइड कराते हैं हम आपने देखा भी होगा चीटियों का भोजन देते हैं क आपने चैप्टर में पढ़ा भी है कि स्मेल के दुआरा कौन सबसे अधिक अधिक आइटिफाई करता हैं डोग तुसका क्रेक टांसर क्या हो जाएगा हमारा डोग नेक्स्ट हमारा हूँ फ्लाइस इन दा नाइट उजिंग इको लोकेशन इको लोकेशन के दुआरा मतलब इसमें रात को कौन उड़ता है वो कोन है हमारा बैट यनि की चम गीदर अभी आपने इसके बारे में पड़ा भी था ओके टिर इस्टो टेंट्स जो गुंझ के अनुसार मतलब अपने ब्लोकेशन देखता है उसको जैसे की आपकि इन मैने बताया था कि बैट जो है जैसे है तो एक हाई साउंड निकालता है और वो जो साउंड है गुंझ कर मतलब वापस आता है तो उसी के अकोर्डिंग वो उड़ता है रात को जिसमें हमारा क्रेक टांसर हो जाएगा बैट ओके यहीं तक ही है आई में तो से यह आपकी बुक एक्सराइज जो है कंपलीट हो ग झाल झाल झाल